हेलो एवरीवन, वीडियो के इस सीरीज में मैं अलग अलग इंस्टीट्यूट जैसे परफेक्शन आईएएस, आस्था आईएएस, दृष्टि आईएएस, इम्तिहान और एडुटेरिया के टेस्ट सीरीज से साइंस और मैथ के क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहा हूं। ये सारे क्वेश्चंस आने वाले BPSC 68th और 69th दोनों ही एग्जाम्स में आपको सफल बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है साइंस का, लेंस की शक्ति मापी जाती है। तो लेंस की शक्ति यानी पावर का जो यूनिट होता है डायोप्टर होता है। लेंस की शक्ति यानी पावर का फॉर्मूला क्या होता है? P is equal to होता है वन बाई एफ। एफ जो है मीटर में होना चाहिए, या फिर यदि एफ सेंटीमीटर में है तो हंड्रेड बाई एफ कर देंगे हम। P is equal to one by F, यदि एफ मीटर में हो तो, या फिर एफ यदि सेंटीमीटर में हो तो P is equal to hundred by F करेंगे। राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। और वन बाई मीटर यानी मीटर इनवर्स को ही डायोप्टर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का मान होता है, यानी universal gravitational constant capital G का वैल्यू क्या होता है? तो वो होता है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square. Right option यहाँ पे बी होगा। और ये क्या होता क्या है, जैसे यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहता है कि दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में लगने वाला force of attraction, gravitational force, दो दोनों ऑब्जेक्ट के मासेस के गुणनफल के समानुपाती होता है और उनके बीच के दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इस तरीक़ा से हम यदि दोनों को मिलाते हैं तो F जो आ जाता है वो M one M two, F proportional हो जाता है M one M two by R square. इसी प्रोपोर्शनलिटी साइन को जब हम हटाते हैं तो F is equal to आ जाता है G M one M two by R square. और ये जो प्रोपोर्शनलिटी साइन है इसी को यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहा जाता है, जिसका वैल्यू होता है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square. और इसको यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बदलता नहीं है। किसी भी प्लेनेट में, किसी अदर सेलेस्टियल बॉडी पे चले जाइए आप, मून पे चले जाइए, जुपिटर पे चले जाइए, मार्स पे चले जाइए, इसका वैल्यू चेंज नहीं होता है। जितना अर्थ के सरफेस पे है यानी पृथ्वी की सतह पर है, उतना ही चंद्रमा के सतह पे होगा, उतना ही मंगल ग्रह के सतह पे होगा। हर जगह यूनिवर्स के किसी भी पॉइंट पे चले जाइए इसका वैल्यू बदलता नहीं है, इसलिए इसको यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट यानी सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि गुरुत्वीय प्रभाव को नगण्य माना जाए तो संतुलन की अवस्था में द्रव के भीतर प्रत्येक बिंदु पर दबाव समान होता है, यह किसका नियम है? तो यह पास्कल का नियम है। जैसे मान लीजिए कि कोई कंटेनर है, कोई कंटेनर है, इसमें कोई द्रव यानी लिक्विड भरा हुआ है, ये सरफेस है उसका, कोई ऑब्जेक्ट यहाँ रखा गया है, एच हाइट नीचे। मान लीजिए इसके सरफेस पर का प्रेशर यदि पी नॉट है और एच हाइट नीचे, एच हाइट नीचे हमें प्रेशर निकालना है, एच हाइट नीचे, तो फॉर्मूला होता है P is equal to, uh, P naught plus rho g H, rho g H, यानी P is equal to P naught plus rho g H. ये रो क्या है? इसमें जो, अ, लिक्विड भरा हुआ है, जो द्रव है, उसका घनत्व यानी डेंसिटी है उसका रो जी, ये ग्रेविटेशनल, अ, एक्सेलरेशन है 9.8। अब देखिए यहाँ पे यदि जी का वैल्यू हम जीरो कर दें, जी का वैल्यू जीरो कर दें तो हो जाएगा P is equal to P naught, यानी हर जगह प्रेशर समान हो जाएगा। यही है पास्कल का नियम। पास्कल के नियम को दूसरे तरीके से हम समझ सकते हैं। आ, किसी भी फ्लूइड में किसी एक पॉइंट पे प्रेशर हम यदि इंक्रीज कर दें तो हर एक पॉइंट पे उसी अमाउंट में प्रेशर इंक्रीज कर जाता है। ये भी पास्कल का ही नियम है। न्यूटन का नियम क्या है? न्यूटन के ती-, तीन लॉ होते हैं, तीन नियम होते हैं। पहला लॉ कहता है कि यदि कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है यानी विराम की अवस्था में है तो विराम की अवस्था में ही रहेगा। यदि वो, अ, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है यानी, अ, समान गति से मूव कर रहा है, समान गति से गति, गतिमान है, तो वो, अ, उसी समान गति से मूव करते रहेगा तब तक जब तक कि उस पर कोई बाहरी, अ, एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स एक्ट न करे। ये पहला नियम है। ये फोर्स को डिफाइन करता है यानी बल की परिभाषा को बताता है। न्यूटन का दूसरा नियम क्या कहता है? कहता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट पे लगने वाला फोर्स जो होगा वो उसके rate of change of linear momentum यानी उसके संवेग में परिवर्तन के दर के समानुपाती होगा। तीसरा लॉ क्या होता है? There is equal and opposite reaction for every action. यदि किसी ऑब्जेक्ट पे हम जितने फोर्स से, जैसे दीवार को हम दबाते हैं जितने फोर्स से जितने बल से, दीवार भी हमको हमारे हाथों पे, अ, अपोजिट डायरेक्शन में उतना ही फोर्स लगाता है। तो ये तीसरा नियम है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या कहता है? आर्किमिडीज प्रिंसिपल कहता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट में यदि किसी ऑब्जेक्ट को हम पार्शियली या फुल्ली डुबाते हैं तो उस पे एक ऊपर की ओर फोर्स लगता है जिसको फोर्स ऑफ बॉयंसी कहा जाता है, उत्प्लावन का बल कहा जाता है। और वो उत्प्लावन का बल जो होता है वो ऑब्जेक्ट के द्वारा डिस्प्लेस्ड लिक्विड के वेट के इक्वल होता है। मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट को यदि हम पानी में डुबाते हैं, किसी वस्तु को पानी में डुबाते हैं तो वो वस्तु पानी को विस्थापित करेगा, पानी के कुछ अमाउंट को विस्थापित करेगा।
और उस वस्तु पे जो ऊपर की ओर लगने वाला उत्प्लावन बल है वो विस्थापित वाटर के वेट के यानी भार के बराबर होता है। तो ये है आर्किमिडीज का सिद्धांत। और फैराडे, फैराडे का लॉ, फैराडे ऐसे केमिस्ट्री में भी लॉ है, हम फिजिक्स के लॉ को बताते हैं। Faraday law of electromagnetic induction ये कहता है कि कहीं पर भी यदि मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, कहीं पर भी यदि मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, जैसे कॉयल है, मान लीजिए ये एक कॉयल है, क्लोज कॉयल है, और यहाँ एक वायर पास हो रहा है, इससे करंट पास हो रहा है, और इस वायर में जो करंट फ्लो हो रहा है वो समय के साथ चेंज होने लगे, तो इस कॉयल से एसोसिएटेड मैग्नेटिक फ्लक्स का वैल्यू चेंज होने लगेगा, और जो ही मैग्नेटिक फ्लक्स का वैल्यू चेंज होगा इस कॉयल में एक ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, यानी एक बैटरी जनरेट हो जाएगा, एक सेल जनरेट हो जाएगा और इसमें करंट फ्लो होने लगेगा। यह है Faraday law of electromagnetic induction. तो इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम बार निम्न में से किस वैज्ञानिक ने कहा था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु है? तो सबसे पहले कोपरनिकस ने कहा था, I think fifteen forty three के आसपास में, 1543 के आसपास में कोपरनिकस ने कहा था कि सूर्य जो है स्थिर है, एक जगह है और पृथ्वी उसके चारों तरफ घूमती है, यानी हेलियोसेंट्रिक मॉडल इन्होंने प्रेजेंट किया था कोपरनिकस ने, हेलियोसेंट्रिक मॉडल। इससे पहले जियोसेंट्रिक मॉडल प्रेजेंट था। जियोसेंट्रिक मॉडल क्या कहता था कि पृथ्वी जो है केंद्र में है, यानी पृथ्वी स्थिर है, सूर्य उसके चारों तरफ चक्कर लगाता है। लेकिन 1543 एडी के आसपास में कोपरनिकस ने कहा कि नहीं, सूर्य एक जगह स्थिर है, पृथ्वी उसके चारों तरफ घूमती है, जिसको हेलियोसेंट्रिक मॉडल कहा जाता है। गैलीलियो ने भी उसी चीज़ को कहा, आ, मतलब हेलियोसेंट्रिक मॉडल को ही इन्होंने भी सपोर्ट किया था, गैलीलियो ने भी। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें निर्वात में संचरण नहीं कर सकती है? तो देखिए, वेव जो है यानी तरंग दो टाइप की होती है, मैकेनिकल वेव और non mechanical wave. Mechanical wave को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए यानी ट्रेवल करने के लिए, संचरण करने के लिए किसी माध्यम यानी मीडियम की ज़रूरत होती है। बिना किसी माध्यम यानी मीडियम का एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकता है। मैकेनिकल वेव दो टाइप का होता है, लॉन्गिट्यूडिनल वेव यानी अनुदैर्घ्य तरंग और ट्रांसवर्स वेव यानी अनुप्रस्थ तरंग। दो टाइप का होता है mechanical wave. Non mechanical wave क्या होता है? नॉन मैकेनिकल वेव जिसको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह प्रोपेगेट करने के लिए, ट्रेवल करने के लिए, संचरण करने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है। मीडियम है तो भी उनका संचरण एक जगह से दूसरी जगह हो जाएगा, और यदि मीडियम यानी माध्यम नहीं है तो भी वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है। जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो माइक्रोवेव हो सकता है, गामा रेज हो सकती है, अल्ट्रावायलेट रेज, इंफ्रारेड या विजुअल लाइट, लाइट, ये सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और इनको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है। ये वैक्यूम में भी यानी निर्वात में भी जा सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। लॉन्गिट्यूडिनल वेव और ट्रांसवर्स वेव हमने डेफिनेशन उसका बताया। लॉन्गिट्यूडिनल वेव यानी अनुदैर्घ्य तरंग का उदाहरण है ध्वनि तरंग। तो ध्वनि तरंग तरंग एक अनुदैर्घ्य यानी लॉन्गिट्यूडनल वेव है और यह एक मैकेनिकल वेव है। इसको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए मीडियम की ज़रूरत है, तो इसलिए ये निर्वात में संचरण नहीं कर सकती है। जिस रूम में मैं बैठा हुआ हूँ, यदि मैं इस रूम को यदि इस रूम में वैक्यूम क्रिएट कर दिया जाए, निर्वात बना दिया जाए, तो मैं बोल करके थक जाऊंगा, मेरे पास में बैठा हुआ किसी इंसान को मेरी आवाज़ सुनाई नहीं देगी, क्योंकि उस जो मैं बोल रहा हूँ मेरी आवाज़ को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पास में बैठे हुए ही इंसान के पास जाने के लिए मीडियम की ज़रूरत है। और यदि निर्वात बना दिया जाए, वैक्यूम क्रिएट कर दिया जाए, तो वो पास में बैठे हुए इंसान के पास भी मेरी आवाज़ नहीं पहुंच पाएगी। तो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए ध्वनि तरंग को किसी मीडियम की ज़रूरत है, ये निर्वात में गमन नहीं कर सकती है। राइट ऑप्शन यहाँ पे ए होगा। प्रकाश तरंग ये एक जगह से दूसरी जगह वैक्यूम में जा सकती है, रेडियो तरंग जा सकती है, ये भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। इनफैक्ट जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इसको मीडियम की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अतिचालकता की खोज किसने की थी? कैमरलिंग ओन्स ने की थी अतिचालकता यानी सुपर कंडक्टिविटी की खोज। राइट ऑप्शन यहाँ पे ए होगा। सुपर कंडक्टिविटी क्या होती है, सुपर कंडक्टर्स क्या होते हैं? देखिए रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है R is equal to rho L by A, ये रेसिस्टेंस का फॉर्मूला होता है। जैसे जैसे किसी भी कंडक्टर का टेम्परेचर हम इंक्रीज करते हैं तो ये रेसिस्टेंस का वैल्यू इंक्रीज होते जाता है। यानी किसी चालक का ताप यदि बढ़ाया जाए तो उसका प्रतिरोध बढ़ते चला जाता है। जी जस्ट इसका उल्टा, यदि टेम्परेचर हम डिक्रीज करें यानी ताप को कम करें तो चालक का यानी रेसिस्टेंस का, कंडक्टर का जो रेसिस्टेंस है वो डिक्रीज होते चला जाएगा यानी कम होते चला जाएगा। जैसे टेम्परेचर डिक्रीज कर रहे हैं, रेसिस्टेंस डिक्रीज होते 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 एक टाइम तो ऐसा आएगा ना, एक टेम्परेचर तो ऐसा आएगा ना जिस टेम्परेचर पे इस चालक का यानी उस कंडक्टर का रेसिस्टेंस जीरो हो जाएगा। जब रेसिस्टेंस जीरो हो जाएगा तो उसकी कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा हाई हो जाएगी यानी चालकता सबसे ज़्यादा हाई हो जाएगी और उसी को कहा जाएगा सुपर कंडक्टर और इस फिनोमिनन को सुपर कंडक्टिविटी कहा जाएगा। कैसे आया? टेम्परेचर को डिक्रीज करने से। इसकी सबसे पहले खोज की थी केमरलिंग ओन्स ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से क्या प्राप्त होता है? तो संवेग यानी लीनियर मोमेंटम, रेखीय संवेग का जो फॉर्मूला होता है P is equal to mass into velocity, यानी द्रव्यमान गुणे वेग होता है, P is equal to M V। यदि P में हम मास से वेग, संवेग और वेग के अनुपात निकालना है, यहाँ पर हम वेलोसिटी से डिवाइड कर दें, यहाँ पर वेलोसिटी से डिवाइड कर दीजिए तो v से भी कट करके क्या बचे जाएगा, m बच जाएगा, यानी द्रव्यमान बच जाएगा। तो किसी पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से द्रव्यमान प्राप्त होगा, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? त्वरण। त्वरण का यूनिट जो होता है क्या होगा? त्वरण ए इज इक्वल टू होता है चेंज इन वेलोसिटी, यानी वेग में परिवर्तन की दर को एक्सेलरेशन कहा जाता है। Change in velocity delta V by delta T, delta T कह दीजिए या टी कह दीजिए। चेंज इन वेलोसिटी क्या होगा? वेलोसिटी में परिवर्तन का यूनिट क्या होगा, मात्रा क्या होगा? मीटर पर सेकेंड, आ एक सेकेंड नीचे है तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगा। इसका यूनिट जो होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ये सही है। बल एफ इज इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो इसका यूनिट क्या होगा? एम का केजी और एक्सेलरेशन का metre per second square, KG metre per second square, इसी इसी को न्यूटन कहा जाता है, न्यूटन के सम्मान में, तो ये भी करेक्टली मैच्ड है। दाब प्रेशर क्या होता है? P is equal to होता है force by area, force by area. Force का होता है न्यूटन, न्यूटन बाई एरिया का metre square, newton per metre square होता है इसका यूनिट, और इसी को पास्कल कहा जाता है, ये सही है, करेक्टली मैच्ड है। संवेग, संवेग जो होता है P is equal to M V होता है, मास इंटू वेलोसिटी, तो संवेग का यूनिट क्या हो जाएगा? मास m का हो जाएगा के जी और वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड, यानी K G metre per second, K G metre per second होता है इसका, तो न्यूटन पर मीटर नहीं होता है। इसका यूनिट हो जाएगा रेखीय संवेग का KG metre per second. Newton per metre किसका यूनिट होता है? सरफेस टेंशन का यूनिट होता है, surface tension, surface tension, surface tension का जो यूनिट होगा वो होगा न्यूटन पर मीटर। और सरफेस टेंशन होता क्या है? जैसे आ, कोई भी कोई भी सरफेस, सरफेस टेंशन वह गुण है, वह वह फिनोमिनन है जिसके तहत कोई भी सरफेस एक स्ट्रेस्ड मेम्ब्रेन यानी तनी हुई झिल्ली के जैसा व्यवहार करता है और वो अपने सरफेस एरिया को जितना संभव हो सके मिनिमम कम रखना चाहता है, कम रखना चाहता है। और यदि समान आयतन लें, समान आयतन में समान आयतन लेकर के और पृष्ठ एरिया निकालें तो सबसे कम पृष्ठ एरिया यानी सबसे कम सरफेस एरिया स्फीयर यानी गोला का ही आता है। तो यही कारण है कि फ्री यदि छोड़ दिया जाए किसी भी लिक्विड को तो उसका शेप स्फेरिकल हो जाता है। यदि ग्रेविटेशनल फोर्स को हम नेगलेक्ट कर दें, इग्नोर कर दें, तो फ्री सरफेसेस जो होंगी वो कन्वर्ट हो जाती है स्फीयर में यानी गोला में। यही तो कारण है कि वर्षा की बूंदें हमेशा गोलाकार होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दो बिंदुओं के विभव यानी पोटेंशियल में भिन्नता को मापने वाला यंत्र है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस को कौन सा यंत्र मापता है? तो पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभवांतर को मापने वाला जो यंत्र है, यंत्र है यानी वोल्टेज को मापने वाला जो इंस्ट्रूमेंट है वो है वोल्ट मीटर। और एमीटर क्या मापता है? ये करंट को मापता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ए। एमीटर क्या? ये करंट को मापता है यानी विद्युत धारा को मापता है एमीटर। वाट मीटर किस चीज़ को मापता है? देखिए वाट किसका यूनिट होता है? पावर का यूनिट होता है। तो वाट मीटर किसको? इलेक्ट्रिक पावर को मेजर करने वाला जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो वाट मीटर होता है, यानी विद्युत शक्ति को मेजर करता है वाट मीटर। और विस्कोमीटर, विस्कोमीटर विस्कोसिटी से आया है, विस्कोसिटी, विस्कोसिटी से आया है तो विस्कोसिटी को मेजर करता है क्या चीज़? विस्कोमीटर। और विस्कोसिटी होता क्या है? आ, दो लिक्विड सरफेसेस के बीच में, दो लिक्विड सरफेसेस के बीच में जो फ्रिक्शन लगता है, घर्षण लगता है, उसको विस्कोसिटी कहा जाता है। जैसे उदाहरण मैं दे रहा हूँ, आप ग्लास में वाटर ले लीजिए और उसको आ, किसी लकड़ी से या अपने उंगली से उसको सर्कुलेट करा दीजिए, रोटेट करवा दीजिए, घूमने लगता है, घूमने लगेगा। घुमाने में आपको फोर्स लगा, आपको बल लगाना पड़ा। बल क्यों लगाना पड़ा? क्योंकि उनके दो लेयर्स के बीच में फ्रिक्शन है, घर्षण है, उसी के घर्षण के खिलाफ काम करने के लिए आपको बल लगाना पड़ा, पहली बात। दूसरी बात यह, कुछ देर ऐसे ही अनडिस्टर्ब आप छोड़ देंगे तो वाटर का जो सर्कुलेशन है धीरे धीरे कम होते होते वाटर फिर स्थिर हो जाएगा, रुक जाएगा। रुका क्यों? क्योंकि उनके दो लेयर्स के बीच में अपोजिंग फोर्स लग रहा है, विरोध करने वाला बल लग रहा है, जिसको विस्कस फोर्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूट्रॉन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसकी खोज जेम्स चैडविक ने की थी, बिल्कुल सही बात है। न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने I think 1932 में की थी, 1932 में, तो ये स्टेटमेंट सही है। यह एक उदासीन कण, कण है। न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन का लिखिए न्यूट्रॉन, तो न्यूट्रॉन का मतलब होता है न्यूट्रल से आया हुआ है ये, तो न्यूट्रॉन न्यूट्रल से आया हुआ है तो न्यूट्रल का मतलब उदासीन होता है, मतलब इस पर कोई भी चार्ज नहीं होता है। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। इसका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है, इसका ये बिल्कुल सही बात है। प्रोटॉन का द्रव्यमान होता कितना है? मास ऑफ प्रोटॉन जो होता है ये one point six seven two into ten to the power minus twenty seven K G होता है। और मास ऑफ न्यूट्रॉन कितना होता है? ये होता है one point six seven four into ten to the power minus twenty seven K G. देखिए प्रोटॉन का mass one point six seven two into ten to power minus twenty seven K G और न्यूट्रॉन का mass one point six seven four into ten to power minus twenty seven K G. Decimal के दो, डेसिमल के बाद दो डिजिट तक दोनों सेम आ रहा है, वन पॉइंट सिक्स सेवन आ रहा है, लेकिन प्रोटॉन में 1.672 आ रहा है और न्यूट्रॉन में 1.674 आ रहा है। इस तरीके से हम देख रहे हैं कि न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के मास से थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन लगभग हम बराबर कह सकते हैं। तो इसका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है। तो ये भी स्टेटमेंट सही है, सी वाला। आ, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है। देख लेते हैं इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो है nine point one into ten to the power minus thirty one K G होता है, माइनस थर्टी वन के जी। प्रोटॉन के मास में और न्यूट्रॉन के मास में माइनस ट्वेंटी सेवन के जी आ रहा है, ten to the power minus twenty seven आ रहा है और इलेक्ट्रॉन के मास में ten to the power minus thirty one आ रहा है। तो इलेक्ट्रॉन का जो मास है प्रोटॉन या न्यूट्रॉन के मास से बहुत ही कम है, यानी अट्ठारह सौ थर्टी, अट्ठारह सौ छत्तीस से अठारह सौ सैंतीस गुना कम है इलेक्ट्रॉन का मास प्रोटॉन के मास से या न्यूट्रॉन के मास से हम कह सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। न्यूट्रॉन का द्रव्यमान और इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान दोनों समान नहीं होता है, बहुत ज़्यादा अंतर है, अट्ठारह सौ छत्तीस या अट्ठारह सौ सैंतीस गुना अंतर है। राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसमें डी हो जाएगा। यही कथन, सॉरी एक दो और तीन सही है इसमें, तो ई हो जाएगा। ये तो गलत है, डी स्टेटमेंट गलत है, तो राइट ऑप्शन ई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन धातुओं के महत्वपूर्ण भौतिक गुण है? तो धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक होते हैं, नहीं, धातुएं जो होती है वो ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती है, तो ये गलत है। धातुओं का घनत्व उच्च होता है, बिल्कुल धातुओं का घनत्व उच्च होता है, डेंसिटी हाई होती है, ये बिल्कुल सही बात है। धातुएं तन एवं आघातवर्ध होते हैं। धातुएं तन मतलब धातुओं के पतले तार खींचे जा सकते हैं, धातुओं को हथौड़ा से पीटने पे उनका सरफेस एरिया बढ़ सकता है, यानी उनको उनका पतला चद्दर बनाया जा सकता है, पतला सीट बनाया जा सकता है, थिन सीट बनाया जा सकता है, तो वे तन एवं आघातवर्ध होती हैं। सबसे ज़्यादा तन और आघातवर्ध धातु कौन सी है? गोल्ड है, सोना है, तो ये स्टेटमेंट सही है। अधिकांश धातुओं के गलनांक तथा क्वथनांक उच्च होते हैं, बिल्कुल धातुओं के melting point and boiling point जो होते हैं वो उच्च होते हैं, गलनांक एवं क्वथनांक उच्च होते हैं अधिकांश धातुओं के, ये भी सही है। तो निम्नलिखित में से कौन धातुओं के महत्वपूर्ण भौतिक गुण है? तो तीन जो है धातुओं के महत्वपूर्ण भौतिक गुण है। धातुओं का घनत्व उच्च होता है, धातुएं तन एवं एवं आघातवर्ध होते हैं, अधिकांश धातुओं के गलनांक तथा क्वथनांक उच्च होते हैं, तो ई हो जाएगा, मोर देन वन हो जाएगा। और धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की सुचालक भी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेसिबल इकाई का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? तो ध्वनि की तीव्रता को मापने में किया जाता है डेसिबल, राइट ऑप्शन जो होगा ए हो जाएगा। प्रकाश का वेग मीटर पर सेकंड में। प्रतिरोधकता यानी रेजिस्टिविटी का यूनिट क्या है, किसमें मापते हैं? ओम मीटर में, ओम मीटर रेजिस्टिविटी का यूनिट है ओम मीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मोती यानी पर्ल का मुख्य रासायनिक अवयव है, तो वो है calcium carbonate, C A C O three, C A C O three, calcium carbonate. Next question, peripatus संयोजक कड़ी है किसके और किसके बीच में? एनिलिडा व आर्थ्रोपोडा के बीच की संयोजक कड़ी है पेरीपेट्स, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो प्लेग किसकी वजह से होता है? पास्चुरेला पेस्टिस से होता है, ये सही है। काली खांसी जो होता है वो है बोर्डिटेला पर्टुसिस से होता है, ये सही है। हैजा, हैजा ट्रेपोनेमा पैलिडम से नहीं होता है, ट्रेपोनेमा पैलिडम से सिफिलिस नामक रोग होता है, तो ये गलत है। हैजा किसकी वजह से होता है, यानी कोलेरा किससे होता है? तो ये होता है एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है विब्रियो कोलेरा, विब्रियो कोलेरा नामक एक बैक्टीरियम से होता है हैजा। और ट्रेपोनेमा पैलिडम से कौन सा बीमारी होती है? तो सिफिलिस होती है, सिफिलिस होता है, तो ये गलत है, सी गलत है। गोनोरिया, निसेरिया गोनोरिया नामक एक माइक्रोब से होता है गोनोरिया रोग, सो इसमें से राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा एंजाइम पॉलीपेप्टाइड को अमीनो अम्ल में बदलता है? तो वो है इरेप्सिन। इरेप्सिन पॉलीपेप्टाइडों को अमीनो अम्ल में बदलता है। लाइपेज शेष वसाओं को अम्लीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल में बदलता है। लाइपेज जो शेष वसाएं हैं, शेष वसाओं को वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल में बदलता है। एंट्रोकाइनेस, एंट्रोकाइनेस जो है, एंट्रोकाइनेस अग्नाशय रस के निष्क्रिय ट्रिप्सिनोजेन को सक्रिय ट्रिप्सिन में बदलता है, यानी एंट्रोकाइनेज अग्नाशय रस के निष्क्रिय ट्रिप्सिनोजेन को सक्रिय ट्रिप्सिन में बदलता है। राइट ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा। इरेप्सिन जो है पॉलीपेप्टाइड को अमीनो एसिड में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मस्तिष्क का कौन सा भाग उपापचय, रक्तदाब तथा हृदय की धड़कन को नियंत्रित करता है? तो वो है medulla oblongata. Medulla oblongata right option A होगा। मेडुला ऑब्लिगेटा मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है। यह उपापचय, रक्तचाप, आहार नाल के क्रमाकुंचन, ग्रंथि स्राव तथा हृदय की धड़कनों को नियंत्रित करता है। हाइपोथैलेमस भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, प्यार, घृणा आदि के केंद्र होते हैं। थैलेमस थैलेम, थैलेमस दर्द, ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन शरीर की वृद्धि, विशेषतया हड्डियों की वृद्धि को नियंत्रित करता है? तो वो है S T H hormone, right option B होगा। एस टी एच का मतलब होता है somatic tropin hormone, somato somatotropic hormone, और इसको ग्रोथ हार्मोन भी कहा जाता है। सोमैटोट्रोपिन हार्मोन को ग्रोथ हार्मोन भी कहा जाता है, राइट ऑप्शन बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा प्रोटीन रेशम तथा मकड़ियों के धागे के निर्माण में सहायक होता है? तो वो है fibrinogen, fibro, fibroin, fibroin protein. Right option C होगा। फाइब्रोइन प्रोटीन से रेशम तथा मकड़ियों के धागे के निर्माण में सहायक होता है। केराटिन क्या, क्या करता है? केराटिन त्वचा, बाल, नाखून के निर्माण में सहायक होता है। और कोलेजन, कोलेजन जो है तंतुमय संयोजी ऊतक के निर्माण में प्रयुक्त होता है। इलास्टिन एक तंतुमय स-, तंतुमय प्रोटीन है जो लिगामेंट्स व रुधिर वाहिनियों के पीले ऊतक में मिलता है, इलास्टिन। राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा विटामिन अनाज, मांस, मछली तथा अंडों से प्राप्त होता है? तो वो है vitamin B six. B six और, अ, विटामिन बी वन दोनों ही मिलता है, अ, मांस मछली वगैरह में। अ, विटामिन बी वन अनाज के छ-, अ, छिलकों, मांस, मेवा, सोयाबीन, मछली, अंडों आदि में मिलता है विटामिन बी वन। और विटामिन बी सिक्स दूध, अनाज, मछली, मांस में भी ये भी मिलता है उसमें। तो दोनों हो गया vitamin B one and vitamin B six. Vitamin B six की कमी से रक्त क्षीणता, चर्म रोग जैसी बीमारियां होती है। विटामिन सी किस में मिलता है? खट्टे फलों में मिलता है। अ, शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है, प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाता है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है विटामिन सी, यानी बीमारियों से लड़ने में हमारे शरीर को कैपेबल बनाता है विटामिन सी। खट्टे फलों में मिलता है जैसे नींबू वगैरह। अ, विटामिन डी, विटामिन डी जो है सोलर रेडिएशन यानी, अ, सूर्य प्रकाश के प्रेजेंस में हमारे बॉडी में ये बनता है, इसका सिंथेसिस होता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? E, vitamin B one and B six मिलता है अनाज, मांस, मछली तथा अंडों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जंतु के आरबीसी में केंद्रक होते हैं? तो वैसे तो सामान्यतः आरबीसी में केंद्रक नहीं होते हैं, लेकिन ऊंट तथा लामा के आरबीसी में केंद्रक होते हैं। लामा एवं ऊंट, राइट ऑप्शन जो होगा ई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिलोसॉफिक जूलॉजिक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? लैमार्क के द्वारा लिखी गई है, राइट ऑप्शन ए होगा। लैमार्क ने जैव विकास के संबंध में अपना सिद्धांत दिया था। जैव विकास के संबंध मतलब ऑर्गेनिक रिवॉल्यूशन के का सिद्धांत दिया था इन्होंने, राइट ऑप्शन ए होगा। और ऑर्गेनिक रिवॉल्यूशन नहीं, ऑर्गेनिक इवोल्यूशन का सिद्धांत इन्होंने दिया था, theory regarding organic evolution.
नेक्स्ट क्वेश्चन, घासों के अध्ययन एवं देखभाल को क्या कहा जाता है? तो घासों के अध्ययन एवं देखभाल को कहा जाता है agroecology. Agroecology right option B होगा, एग्रोएस्ट्रोलॉजी। पुष्पों के अध्ययन को एंथोलॉजी कहा जाता है और ब्रायोफाइटा के, ब्रायोफाइटा के अध्ययन को ब्रायोलॉजी कहा जाता है, ब्रायोफाइटा का अध्ययन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नींबू में डाईबैक रोग किस तत्व की कमी से होता है? कॉपर की कमी से होता है, राइट ऑप्शन सी होगा। और नींबू में लिटिल लीफ रोग भी कॉपर की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बन मोनोऑक्साइड का बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है? ये बीपीएससी में पूछा गया प्रश्न है, बॉन्ड ऑर्डर। तो दो तरीका से हम इसके बॉन्ड ऑर्डर को निकाल सकते हैं। बॉन्ड ऑर्डर जो होगा वो होगा bond order is equal to, uh, bonding electron minus anti bonding electron by two. तो इसमें बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन यानी E B minus E A anti bonding electron by two. तो ई बी होता है इसमें ten, anti bonding electron four by two यानी six by three, six by two यानी थ्री। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर होता है थ्री। या दूसरे तरीके से हम समझ सकते हैं इसको, आ, कार्बन और ऑक्सीजन है यहाँ पे, कार्बन एंड ऑक्सीजन, एक डबल बॉन्ड तो है ही, बन चुका है डबल बॉन्ड, और एक तीसरा जो है कोऑर्डिनेशन बॉन्ड इसमें होता है, मतलब ये तीसरा जो बॉन्ड बना हुआ होता है इसमें दोनों ही इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन का लगा है। तो बॉन्ड तो इसमें कितने बन रहे हैं, बॉन्ड जो है तीन बन रहे हैं, यहाँ पे तीन बन रहे हैं, तो इसलिए कार्बन मोनोऑक्साइड का जो बॉन्ड ऑर्डर होगा थ्री। जितने नंबर ऑफ बॉन्ड्स बनते हैं वही बॉन्ड ऑर्डर होता है। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, थ्री होगा। इसमें देखिए कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स होता है, यानी उसके आउटर सेल में, आउटर ऑर्बिट में फोर इलेक्ट्रॉन है, फोर कर दीजिए यहाँ पे, फोर है। और ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है वो एट होता है, तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू सिक्स यानी छः इलेक्ट्रॉन है। यहाँ दो रखिए, यहाँ एक तीन और तीन छः, यहाँ चार पाँच छः हो गया यहाँ पे। तो अब देखिए ये दो इलेक्ट्रॉन के मिलने से एक सिंगल बॉन्ड कोवेलेंट बॉन्ड बना, इन दो इलेक्ट्रॉन के मिलने से दूसरा कोवेलेंट बॉन्ड बना, दो बॉन्ड तो बन गया। अब कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए लास्ट ऑर्बिट में, चार थे, पाँच छः आ गए, यानी अब कार्बन के आउटर सेल में छः इलेक्ट्रॉन हैं। ऑक्सीजन के आउटर सेल में कितने हैं, दो दो चार छः तो पहले से थे, दो बॉन्ड बन चुका है, आठ हो गया है। ऑक्टेट इसका ऑलरेडी पूरा है, ऑक्टेट इसका ऑलरेडी पूरा है, लेकिन कार्बन का ऑक्टेट अभी पूरा नहीं है। तो स्टेबिलिटी तब आएगी जब कार्बन का ऑक्टेट पूरा होगा। तो इसके लिए ऑक्सीजन क्या करेगा, अपना दोनों इलेक्ट्रॉन देगा और बॉन्ड बना लेगा, जिसको कोऑर्डिनेशन बॉन्ड कहा जाता है। तो इस तरीका से कार्बन का भी ऑक्टेट पूरा हो जाएगा, यानी कार्बन भी स्टेबल हो जाएगा, ऑक्सीजन का ऑक्टेट ऑलरेडी पूरा है, तो ये आ, ये भी स्टेबल हो जाएगा। तो कार्बन मोनोऑक्साइड में तीन बॉन्ड बन रहा है, दो कोवैलेंट बॉन्ड और तीसरा कोऑर्डिनेशन बॉन्ड। तो नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं? तीन, इसलिए बॉन्ड ऑर्डर हो गया तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? चींटी के डंक में मेथेनोइक एसिड पाया जाता है, फॉर्मिक एसिड इसको कहा जाता है, फॉर्मिक एसिड भी कहा जाता है, H C double O H formula होता है। अंगूर में टार्टारिक एसिड पाया जाता है, ये भी सही है, टार्टारिक एसिड। टार्टारिक एसिड का क्या फार्मूला होता है? टार्टारिक एसिड का सी दो कार्बन ले लीजिए, इस कार्बन पे सी डबल ओ एच जोड़ दीजिए, इस कार्बन पे भी एक सी डबल ओ एच जोड़ दीजिए और दोनों ही कार्बन पे एक एक ओ एच लगा दीजिए, एक एक ओ एच लगा दीजिए, तो इस तरीका से हो जाएगा टार्टारिक एसिड का फार्मूला। और रैंसिड बटर में सिट्रिक अम्ल नहीं पा-, पाया जाता है, रैंसिड बटर में ब्यूटेरिक, ब्यूटायरिक एसिड पाया जाता है, तो ये तो गलत है, ब्यूटायरिक एसिड पाया जाता है। सिरका यानी विनेगर में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ये सही है। गलत कौन सा है? सी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित है? आ, इस्पात का उत्पादन हैबर विधि से होता है। इस्पात का उत्पादन हैबर विधि से नहीं होता है, हैबर विधि से अमोनिया का उत्पादन होता है, ये तो गलत है। इस्पात का उत्पादन किस विधि से होता है? बेसेमर विधि से होता है। बेसेमर विधि से इस्पात का उत्पाद-, उत्पादन होता है, यानी मोल्टेन पिग आयरन से स्टील बनाया जाता है बेसेमर विधि के थ्रू, तो ये गलत है। और सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्पादन बेसेमर विधि से नहीं, बेसेमर विधि से तो स्टील का उत्पादन होता है। सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्पादन कंटेक्ट प्रोसेस से होता है, कंटेक्ट प्रोसेस से सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्पादन होता है। कंटेक्ट प्रोसेस में क्या होता है? सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन को एक गर्म कैटलिस्ट से के ऊपर से होकर के गुजारा जाता है। किसको? सल्फर डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन को एक गर्म कैटलिस्ट के ऊपर से गुजारा जाता है, तो इस तरीके से सल्फर ट्राईऑक्साइड बन जाता है, सल्फर ट्राईऑक्साइड। और जब इसको वाटर से रिएक्शन कराया जाता है फिर, तो ये बन जाता है sulphuric acid H two S O four. किस विधि से? कंटेक्ट प्रोसेस में, तो ये भी गलत है। और अमोनिया का उत्पादन तो हैबर विधि से होता ही है, संपर्क विधि से नहीं, संपर्क विधि से सल्फ्यूरिक एसिड का, तो ये तीसरा भी मैच्ड नहीं है। सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट का जो उत्पादन होता है वो होता है ली ब्लांक विधि से। ली ब्लांक विधि से सोडियम कार्बोनेट का उत्पादन होता है। आ, सोडियम कार्बोनेट के उत्पादन का एक औद्योगिक यानी इंडस्ट्रियल प्रोसेस था पुराने समय में, आ, ली ब्लांक मेथड। तो ली ब्लांक मेथड के थ्रू सोडियम कार्बोनेट कैसे बनाया जाता है? सोडियम कार्बोनेट में N A two C O three है इसका formula, N A two सी ओ थ्री। तो सोडियम कार्बोनेट बनने के लिए दो चीज़ें चाहिए, एक तो एन ए प्लस चाहिए और कार्बोनेट आयन चाहिए। तो एन ए प्लस का, एन ए प्लस लेने के लिए क्या किया जाता है, सॉल्टी वाटर लिया जाता है, सॉल्टी वाटर लिया जाता है जिसको ब्राइन भी कहा जाता है। अब दूसरा एक तो सोर्स हो गया एन ए का, सॉल्टी वाटर ले लेंगे जिसको ब्राइन कहा जाता है, यानी ब्राइन ले लेंगे। और दूसरी बात है कार्बोनेट आयन लेने के लिए लाइमस्टोन यानी कैल्शियम कार्बोनेट ले लेंगे। तो मतलब ये रहा कि एन ए सी एल लिया और कैल्शियम कार्बोनेट लिया और दोनों से बना दिया, दोनों को मिला करके बना दिया sodium carbonate Le Blanc method से। तो यही करेक्टली मैच्ड है, राइट ऑप्शन डी होगा। Next question, soda lime glass के निर्माण में किसका प्रयोग किया जाता है? तो sodium carbonate, calcium carbonate and silica तीनों का प्रयोग किया जाता है सोडा लाइम ग्लास बनाने में। सोडियम ऑक्साइड का प्रयोग नहीं किया जाता है। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे ई हो जाएगा, मोर देन वन। इसका यूज कहाँ कहाँ होता है? आ, सोडा लाइम ग्लास का यूज जो होता है ट्यूबलाइट बनाने में, बोतलें बनाने में, प्रयोगशाला के उपकरण बनाने में और दैनिक यूज में जो भी बर्तन यूज किया जाता है उसको बनाने में किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये रहा साइंस का क्वेश्चन। अब देखते हैं मैथ के क्वेश्चंस को। मैथ का फर्स्ट क्वेश्चन, यदि x minus y is equal to eleven, one by x minus one by y is equal to eleven by twenty four, तो x cube minus y cube का मान ज्ञात कीजिए। X minus y is equal to eleven दिया हुआ है, one by x minus one by y is equal to eleven by twenty four दिया हुआ है यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं, one by x minus one by y को लेकर के आगे बढ़ते हैं। तो one by x minus one by y is equal to eleven by twenty four. L C M यदि लें तो एक्स वाई का एल सी एम एक्स वाई हो जाएगा, वाई माइनस एक्स ऊपर में आ जाएगा, is equal to eleven by twenty four, ये तो दिया ही हुआ है। माइनस कॉमन ले लेते हैं उस पर से, ऊपर से, तो माइनस कॉमन ले लेंगे वाई माइनस एक्स में से, तो ये हो जाएगा x minus y by x y is equal to eleven by twenty four. अब एक्स माइनस वाई का वैल्यू एलेवन दिया हुआ है, तो माइनस तो पहले से है ही, एक्स माइनस वाई के जगह पे एलेवन पुट कर दिया, divided by x y is equal to eleven by twenty four हुआ। अब एलेवन से एलेवन कट गया, तो इस तरीके से हम देखें तो x y is equal to minus twenty four आया। अब देखिए, अब यहाँ से x cube minus y cube is equal to क्या होता है, यानी a cube minus b cube is equal to होता है a minus b into a square plus a b plus b square, ये होता है। अब ए माइनस बी ऐसे ही रहने दिया, यानी एक्स माइनस वाई। अब x square plus y square, हम क्या करते हैं इसमें plus two x y add कर दिए, तो जब plus two x y add करेंगे तो माइनस भी करना पड़ेगा, माइनस टू एक्स वाई। तो हमने क्या किया, minus two x y add किया, अब प्लस टू एक्स वाई फिर ऐड कर दिया, मतलब कुछ ऐड ही नहीं किया, कट गया यहाँ से।
अब x square plus y square minus two x y के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, तो वैसे ही लिखा है एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब बचा कितना, पहले से एक एक्स वाई था ही और एक टू एक्स वाई ऑलरेडी हम ऐड किए हुए हैं, तो कितना हो गया थ्री एक्स वाई हुआ यहाँ से। अब इसी को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं, तो x cube minus y cube is equal to x minus y यानी एलेवन, एक्स माइनस वाई का वैल्यू दिया हुआ है और एक्स माइनस वाई का वैल्यू एलेवन है, तो एलेवन का स्क्वायर अब प्लस एक्स वाई का वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर आ गया है, तो थ्री एक्स वाई के जगह पर हमने three into minus twenty four रख दिया। माइनस ट्वेंटी फोर किसका वैल्यू है, एक्स वाई का वैल्यू है। तो आ गया एक्स माइनस वाई क्यूब का वैल्यू आ गया एलेवन और एलेवन का स्क्वायर करेंगे तो वन ट्वेंटी वन और minus three into twenty four करेंगे तो सेवेंटी टू आएगा। तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन में से सेवेंटी टू घटाएंगे तो आएगा फोर्टी वन, फोर्टी वन में एलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फाइव थर्टी नाइन। कौन सा ऑप्शन आएगा, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरल रेखाओं x minus a is equal to zero, x plus five is equal to zero, y minus two is equal to zero और y plus one is equal to zero से बने आयत का क्षेत्रफल ट्वेंटी फोर है, जिसमें a धनात्मक पूर्णांक है, तो a का मान ज्ञात करें, a का मान क्या होगा। दिया हुआ है x minus a is equal to zero, तो x का x is equal to a लिख देंगे, x plus five is equal to zero तो x is equal to minus five, y minus two is equal to zero दिया हुआ है तो y is equal to two, और y plus one is equal to zero दिया हुआ है तो y is equal to minus one. तो ये चार स्ट्रेट लाइन है, x is equal to a, x is equal to minus five, y is equal to two and y is equal to minus one. ये चार स्ट्रेट लाइन है, चारों स्ट्रेट लाइन को हम ड्रॉ करेंगे तो वो हमें रेक्टेंगल यानी आयत मिल जाएगा। तो x is equal to minus five left side में आएगा, माइनस फाइव का ये है, x is equal to minus five ये हो गया। X is equal to a, a का वैल्यू पता नहीं है तो x is equal a धनात्मक आ रहा है तो राइट साइड में होगा, तो x is equal to a हमने ये रख दिया, x is equal to a ये। उसके बाद में x is equal to two तो ऊपर आएगा, y is equal to two तो y is equal to two का ये हो गया, y is equal to two, y is equal to minus one, y is equal to minus one ये हो गया, y is equal to minus one ये हो गया। अब देखिए यहाँ से ओरिजिन से लेकर के यहाँ तक a है और इधर फाइव यूनिट है, फाइव प्लस ए यानी ये जो आयत बन रहा है इसका लेंथ हो गया फाइव प्लस ए, और ऊपर में y is equal to two वाला है तो ये ऊपर में हो गया टू और नीचे है y is equal to minus one यानी वन यूनिट नीचे हो गया, तो इसकी चौड़ाई कितनी हो गई, ब्रेड्थ थ्री यूनिट, तो थ्री यूनिट हो गया इसका ब्रेड्थ। तो एरिया कितना हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ यानी एल बी, लेंथ दिया हुआ ए प्लस फाइव और ब्रेड्थ हो गया थ्री, ये हो गया एरिया, और यही एरिया ट्वेंटी फोर दिया हुआ है तो हम लिख सकते हैं a plus five into three is equal to twenty four, three से कट गया एट टाइम्स में तो a is equal to eight minus five यानी थ्री यूनिट होगा, तो ए का वैल्यू आ गया थ्री यानी डी ऑप्शन सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दो संकेंद्रित वृत्तों की आंतरिक और बाहरी त्रिज्याएं क्रमशः 6.7 सेंटीमीटर और 9.5 सेंटीमीटर है, उनकी परिधियों में कितना अंतर है? यहाँ पे दो संकेंद्रित वृत्त दिया गया है, एक ए और एक ये बाहर वाला। अंदर वाले का रेडियस मैं स्मॉल are माना हूँ और बाहर वाले का कैपिटल आर। तो आर का स्मॉल are का value 6.7 centimetre, capital R का वैल्यू 9.5 सेंटीमीटर। तो आ, बाहर वाले का सरकमफेरेंस यानी परिधि कितनी हो जाएगी, two pi R capital R, अंदर वाले का कितना हो जाएगा, टू पाई स्मॉल are. और इसी को घटा दें, अंतर दिया हुआ है उसमें, तो two pi R minus two pi R कर देंगे। टू पाई कॉमन ले लिया तो आर माइनस आर हो गया, तो टू पाई बाहर है, कैपिटल आर का value nine point five, small R का वैल्यू सिक्स पॉइंट सेवन, तो ये हो गया अंतर, परिधियों का जो अंतर हो गया two pi, two pi into ये नाइन पॉइंट फाइव में से सिक्स पॉइंट सेवन घटा दीजिए, फिफ्टीन में से एट घटेगा, पंद्रह में से पंद्रह में से सात घटेगा आठ हो जाएगा, और ये बच जाएगा आठ, आठ में से छः घटेगा दो हो जाएगा टू पॉइंट एट। तो टू इंटू पाई यानी बाईस बटा सात इंटू टू पॉइंट एट, सात से काट दीजिए जीरो पॉइंट फोर टाइम्स में, तो ये हो जाएगा टू से जीरो पॉइंट फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो पॉइंट एट होगा, और एट जीरो पॉइंट एट से ट्वेंटी टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा seventeen point six centimetre. Right option C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला सात बारह बाईस सैंतीस संतावन बयासी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या होगा? ये सीरीज दिया हुआ है सात बारह बाईस सैंतीस संतावन बयासी, इसका अगला अंक क्या होगा ये निकालना है। तो सात से बारह पाँच जोड़ा गया है तब बारह हुआ है, प्लस फाइव जोड़ा गया है। बारह से बाईस दस जोड़ा गया है तब हुआ है। बाईस से सैंतीस पंद्रह जोड़ने पे हुआ है। सैंतीस से संतावन बीस जोड़ने पे हुआ है, और संतावन से बयासी पच्चीस जोड़ने पे हुआ है। यानी पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस जोड़ा जा रहा है, तो इसके बाद तीस जोड़ा जाएगा, यानी बयासी में तीस जोड़ेंगे तो एक सौ बारह होगा। तो अगला सीरीज का जो अगला अंक होगा एक सौ बारह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चुनाव में ए और बी दो उम्मीदवार थे, ए को डाले गए कुल मतों में से साठ प्रतिशत प्राप्त हुए, कुल आबादी में से दस प्रतिशत ने मतदान नहीं किया, बी को कुल दस हज़ार नौ सौ अस्सी मत मिले, कुल आबादी का आबादी ज्ञात कीजिए। तो हम मान लेते हैं कि कुल आबादी जो है यानी टोटल पॉपुलेशन एक्स, और दस प्रतिशत लोगों ने वोट नहीं दिया, तो कितने वोट दिए, नब्बे प्रतिशत लोगों ने वोट दिया, तो एक्स का नब्बे प्रतिशत निकालेंगे तो नब्बे एक्स बटा सौ आएगा, यानी इतने लोगों ने वोट दिया।
ए को मिला सिक्सटी परसेंट वोट, तो बी को कितना मिलेगा, चालीस प्रतिशत वोट मिलेगा। यानी जो वोट कास्ट हुआ है यानी नब्बे एक्स बटा सौ का चालीस प्रतिशत बी को मिलेगा। तो फोर्टी परसेंट ऑफ बी जो है, forty percent of total vote casted जो मिलेगा वो बी को मिलेगा, और यही दिया हुआ है दस हज़ार नौ सौ अस्सी। तो नाइन्टी एक्स बाई हंड्रेड का फोर्टी परसेंट निकाल दिए, is equal to दस हज़ार नौ सौ अस्सी हमने कर दिया। तो यहाँ से देखें तो दो जीरो से दो जीरो हंड्रेड वाला कट गया, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, दस हज़ार नौ सौ अस्सी, ये सौ जो है मल्टीप्लाई में हो जाएगा, मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाई नौ इंटू नाइन इंटू फोर। तो यहाँ से नाइन से कट जाएगा, नाइन से काटा हमने दस हज़ार नौ सौ अस्सी को, नौ एकम नौ, नौ दूना अट्ठारह, एक नौ दूना अट्ठारह, बारह सौ बीस आया नौ से कट करके। फिर इसको चार से काट दिया बारह सौ बीस को, तो तीन सौ पाँच आएगा। तीन सौ पाँच में सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री जीरो फाइव पे दो जीरो बैठ जाएगा। तो ये टोटल जो है पॉपुलेशन उस गांव की, उस शहर की तीस हज़ार पाँच सौ होगा। राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक टूर्नामेंट में दस टीमें भाग लेती है, यदि प्रत्येक टीम ने अन्य टीमों के साथ एक मैच खेला तो खेले गए मैचों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये कॉम्बिनेशन से बनेगा। दस टीमें भाग ले रही है, दस में से किसी भी दो टीम को हम सिलेक्ट करेंगे तो एक मैच हो जाएगा। किसी भी दो टीम को सिलेक्ट करेंगे तो एक मैच हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, दस में से यानी टेन सी टू का वैल्यू हम निकाल लेते हैं, टेन सी टू का वैल्यू हम निकाल लेते हैं। तो टेन सी टू का वैल्यू निकालेंगे तो ये होगा फैक्टोरियल टेन, क्योंकि N C R is equal to होता है factorial N divided by factorial R into factorial N minus R. तो factorial ten divided by factorial two into factorial ten minus two यानी आठ। तो फैक्टोरियल टेन को क्या लिख सकते हैं, ten into nine into factorial eight. तो कट जाएगा, यहाँ क्या बच जाएगा टेन इंटू नाइन, और नीचे में फैक्टोरियल टू का वैल्यू टू होता है, दो से ये कट चुका है, दो से कट जाएगा और दस पाँच बार में, तो पाँच यहाँ आ जाएगा, कितना बच जाएगा नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस हो जाएगा। टोटल मैचों की संख्या जो है पैंतालीस होगी, right option D. Next question, यदि किसी समांतर श्रेणी एपी के एन पदों का योग two N square plus three N है तो उसका एनवा पद ज्ञात कीजिए। यानी एस एन का वैल्यू दिया हुआ है two N square plus three N, तो टी एन निकालना है। S N is equal to दिया हुआ है two N square plus three N, तो हम एस वन निकाल देते हैं। S one is equal to N का वैल्यू वन पुट करके, तो two into one square plus three into one कितना आ गया, टू प्लस थ्री यानी फाइव आ गया। एस वन क्या है, ये फर्स्ट टर्म ही तो है, तो T one is equal to यानी ए का वैल्यू आ गया कितना फाइव, ए का वैल्यू फाइव आ गया। अब एस टू निकाल देते हैं। एस टू क्या है, सम ऑफ टू टर्म्स है। तो टू का वैल्यू पुट करते हैं तो two into two square plus three into two is equal to हो जाएगा दो दूना चार दूना आठ प्लस तीन दूना छः आठ छः चौदह आ गया, यानी एस टू का वैल्यू आठ प्लस चौदह चौदह आया, आठ प्लस छः इज इक्वल टू चौदह आया। तो ये क्या है, एस टू है क्या, T one plus T two का वैल्यू है एस टू, तो T one plus T two is equal to fourteen आ गया, और जिसमें से टी वन का वैल्यू हमें पाँच पता चल चुका है, तो T two is equal to कितना हो जाएगा, S two minus S one, यानी चौदह माइनस पाँच इज इक्वल टू नौ, यानी टी वन का वैल्यू पाँच, टी टू का वैल्यू नौ आ गया। तो कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस कितना हो जाएगा, D is equal to T two minus T one, यानी nine minus five is equal to four. A का वैल्यू हमें पता चल चुका है फाइव, डी का वैल्यू हमें पता चल चुका है फोर, तो हम जानते हैं T N is equal to होता है A plus N minus one into D. तो ए के जगह पर हमने फाइव रखा, एन का वैल्यू पता नहीं है एन माइनस वन, और डी के जगह पर फोर रख दिया, तो five plus four N minus four हो गया, तो फाइव में से फोर घटेगा वन बच जाएगा, यानी four L four N plus one हो गया, यानी एनथ टर्म यानी टी एन का वैल्यू आ गया फोर एन प्लस वन। कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन नल क्रमशः एक सेंटीमीटर, चार बटा तीन सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर व्यास के हैं, उनसे होकर बहने वाले पानी का अनुपात उनके व्यास के वर्ग के अनुपात के बराबर है। सबसे बड़ा नल अकेले इकसठ मिनट में टंकी को भर सकता है। यदि सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा। हम जानते हैं कि वर्क इज इक्वल टू होता है टाइम इनटू इफिशियंसी, मतलब कार्य इज इक्वल टू समय गुणे दक्षता होता है। तो रेशियो ऑफ इफिशियंसी यानी क्षमता का अनुपात क्या हो जाएगा, उनके व्यास के वर्ग के अनुपात में दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो व्यास एक सेंटीमीटर पहले का दिया है एक स्क्वायर, और दूसरे का दिया है फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री का स्क्वायर, और तीसरे का टू सेंटीमीटर तो टू का स्क्वायर हो गया, तो one plus sixteen by nine into is to four आ गया। तो अब इसको सिंपल रेशियो में बदलने के लिए क्या करेंगे, नाइन से हम तीनों में मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ आ जाएगा nine is to sixteen is to नौ गुने चार छत्तीस, यानी नौ नौ अनुपात सोलह अनुपात छत्तीस आ गया, यहाँ पे ये अनुपात हो गया। अब कुल दक्षता कितना हो जाएगा, कुल दक्षता यानी टोटल एफिशिएंसी चारों को जोड़, तीनों को जोड़ देंगे, नौ प्लस सोलह प्लस छत्तीस यानी इकसठ हो गया कुल दक्षता। अब जिस नल की इफिशियंसी छत्तीस है वो लेता है इकसठ मिनट, इकसठ मिनट उसको लगता है भरने में। तो हम जानते हैं कि वर्क बराबर जो होता है टाइम इंटू इफिशियंसी होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं efficiency of first into time taken by first, यानी E one T one is equal to E two T two हम लिख सकते हैं इसको। तो अब छत्तीस मिनट, छत्तीस दक्षता वाला यानी जिसकी इफिशियंसी थर्टी सिक्स है वो इकसठ मिनट लेता है, तो थर्टी सिक्स इंटू इकसठ इसके द्वारा किया गया वर्क हो जाएगा इज इक्वल टू, यदि टोटल दक्षता कितनी है इकसठ, तो टोटल दक्षता पूरा करने में कितना टाइम टी टू हमने मान लिया, तो E one T one is equal to E two T two से हम निकाल सकते हैं thirty six into sixty one बराबर sixty one into T two, तो यहाँ से सिक्सटी वन से सिक्सटी वन कट जाएगा, यानी T two is equal to thirty six minute आ जाएगा।
तो ऑप्शन यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा सही ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति अपनी सामान्य चाल की तुलना में पैंतालीस, पैंतालीस प्रतिशत चाल से चलकर अपने गंतव्य स्थान पर एक घंटा पचास मिनट की देरी से पहुंचता है। गंतव्य तक पहुंचने में लगने वाला सामान्य समय ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं कि उसका सामान्य चाल जो है वो भी है, यानी यूजुअल स्पीड उसका भी है, तो सामान्य जो टाइम उसको लगेगा, समय लगेगा, वो दूरी बटा चाल यानी एस बाई भी लगेगा। मान लेते हैं कि दूरी जो है वो एस है, एस दूरी ट्रेवल करके वो जाता है, तो टी वन यानी सामान्य समय जो लगा वो एस बाई भी लगा। अब जो है कह रहा है कि पैंतालीस परसेंट यदि भी हो जाता है उसका, यानी सामान्य समय का, सामान्य चाल का पैंतालीस प्रतिशत चाल से वो चलना शुरू कर दे तो उसका स्पीड कितना हो जाएगा, पैंतालीस forty five percent of V, यानी भी का पैंतालीस प्रतिशत, यानी पैंतालीस भी बाई हंड्रेड हो जाएगा। यदि इस चाल से वो चलता है तो वो एक घंटा पचास मिनट देरी से पहुंचता है। तो अब उसको कितना टाइम लगेगा, T two is equal to, तो दूरी बटा चाल, दूरी तो एस ही रहेगा, तो S by forty five V by hundred, तो हंड्रेड ऊपर चला जाएगा, यानी hundred S by forty five V हो गया। अब उसके द्वारा लगा गया, लगाया गया जो समय है वो है hundred S by forty five V. और यूजुअल टाइम उसको कितना लगा, एस बाई we, तो देरी कितना, कितना देरी, कितना एक्स्ट्रा टाइम कितना लगा उसको, T two minus T one कर देंगे, यानी hundred S by forty five minus S by V. तो यहाँ से forty five V and V का जो एल सी एम होगा, एस बाई we पहले कॉमन ले लेते हैं, एस बाई we common ले लिया तो यहाँ बच गया hundred by forty five minus one, तो अब forty five L C M हो जाएगा तो hundred minus forty five by forty five हो जाएगा, तो हंड्रेड में से फोर्टी फाइव घटाएंगे तो फिफ्टी फाइव हो जाएगा, तो S by V into fifty five by forty five, और यहीं दिया हुआ है एक घंटा पचास मिनट, एक घंटा पचास मिनट को क्या लिख सकते हैं, sixty minute plus fifty minute इतना लिख सकते हैं, यानी वन हंड्रेड टेन मिनट लिख सकते हैं। और इस एस बाई we का वैल्यू हम निकाल लेते हैं, S by V is equal to forty five इधर हो जाएगा आपको one hundred ten into forty five by fifty five हो जाएगा, one hundred ten into forty five by fifty five हो जाएगा यहाँ से। अब पचपन से एक सौ दस दो बार में कट गया, पैंतालीस दूना नब्बे मिनट। एस बाई we जो है वो ninety minute, S by V क्या है, यूजुअल टाइम, यानी सामान्य समय जो उसको लगता था वो था एस बाई we, तो सामान्य समय जो यूजुअल टाइम जो लगा उसको नाइन्टी मिनट लगा, यानी डेढ़ घंटा लगा। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समबहुभुज में आंतरिक कोण का बहिष्कोण से अनुपात ग्यारह अनुपात एक है, तो बहुभुज में भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन में बहिष्कोण और आंतरिक कोण का अनुपात दिया हुआ है, यानी इंटीरियर एंगल और एक्सटीरियर एंगल का अनुपात दिया हुआ है यहाँ पे।
इंटीरियर एंगल और एक्सटीरियर एंगल का अनुपात ग्यारह अनुपात एक दिया हुआ है, तो हम मान लेते हैं इंटीरियर एंगल एक यानी आंतरिक कोण ग्यारह एक्स और एक्सटीरियर एंगल यानी बाह्य कोण जो है वो एक्स मान लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आ, ये हमने बनाया हेक्सागन बनाया हुआ है, हेक्सागन के एक एंगल को मैं दिखाया हुआ हूँ, ये इंटरनल एंगल आई है और ये एक्सटर्नल एंगल ओ है, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा, 180 डिग्री होगा ना। तो interior angle plus exterior angle का वैल्यू 180 डिग्री होगा। इंटीरियर एंगल हमने माना है ग्यारह एक्स और एक्सटीरियर एंगल हमने माना है एक्स, तो दो इज इक्वल टू हो जाएगा 180, twelve x is equal to eighty, तो x is equal to one hundred eighty by twelve, तो ये कितना हो जाएगा, बारह से एक सौ अस्सी जो है पंद्रह बार में कटेगा, तो एक्स का वैल्यू पंद्रह आ गया। तो अब नंबर ऑफ साइड्स यानी भुजाओं की संख्या जो होगी वो 360 बटा ईच एक्सटीरियर एंगल, 360 बटा प्रत्येक बाह्य एंगल, एंगल बाह्य कोण 360 बटा 15, तो ये हो जाएगा 24। 360 जो है 15 से 24 टाइम्स में कटेगा, तो मतलब भुजाओं की जो संख्या है उस बहुभुज में, सम बहुभुज में 24 है, इसलिए डी ऑप्शन होगा। तो फ्रेंड्स ये रहा मैथ और साइंस के क्वेश्चन का डिस्कशन। अब बने रहिए इस चैनल के साथ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.